हेलो प्यारे बच्चे, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं आप सब अच्छे होंगे। मैं Raja Chaudhary, KD study by Ankit Raja पर आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। आज मैं आपके सामने हाजिर हूं Profit & Loss की सेकंड क्लास लेकर। पहली क्लास में हमने सीखा था कि क्वेश्चंस कितने टाइप्स के होते हैं, Profit & Loss का बेस क्या है, हमने इस चीज़ पर डिस्कस किया था। आज मैं आपके सामने Profit & Loss की दूसरी क्लास लेकर आया हूं और हम आज सीखेंगे कि हम क्वेश्चंस कितने टाइप्स के आते हैं एग्जाम में, किस किस लेवल के क्वेश्चन आते हैं और बड़े अच्छे अच्छे सवालों को हम छोटे तरीके से कैसे हम लगा सकते हैं। क्योंकि आप सबको पता होगा कि जब हम पढ़ते हैं तो हमें स्कूल के तरीके से तैयारी नहीं करनी होती, हमें पास नहीं होना, हमें सिलेक्शन लेना है। कट ऑफ 80 नंबर पे जाती है 100 में से, 130 नंबर पे जाती है, एक सौ दो सौ का पेपर होगा तो 130 पे जाएगी, 135 पे जाएगी। तो हमें अपनी तैयारी उस हिसाब से करनी है कि हम सिलेक्शन लेकर के जाएं। तो आज हम सीखेंगे Profit & Loss का फर्स्ट पार्ट। और Profit & Loss में आपके सामने बोर्ड पर दिख रहा होगा कि Profit & Loss में कितने टाइप्स के क्वेश्चंस हम अपनी क्लास में सीखेंगे। तो मैं आपको बता दूं, इसमें पहला टाइप लिखा हुआ है आपका प्राइस बेस्ड क्वेश्चन, जिनको हम कहते हैं मूल्य पर आधारित सवाल। इसके बारे में हम सीखेंगे कि किस किस टाइप के क्वेश्चंस आते हैं, इसमें कितने तरीकों से सवाल हम लगा सकते हैं और कितने अच्छे लेवल के क्वेश्चन हमारे सामने आते हैं। इसमें दूसरा टाइप आपके सामने लिखा है क्वांटिटी बेस्ड क्वेश्चन, मात्रा पर आधारित सवाल। हमें बहुत अच्छे अच्छे सवाल इसमें दिए होंगे, बड़ा अच्छा लेवल होगा क्वेश्चंस का, लेकिन कुछ नहीं है, क्वेश्चंस को लगाना कोई बड़ी बात नहीं है। अगर आपको पता है कि क्वेश्चन को जमाना कैसे है तो सब है। अब इसमें तीसरा लिखा है आपका डिस्काउंट बेस्ड क्वेश्चन, जहां हमें छूट दी जाएगी, डिस्काउंट दिया जाएगा, डिस्काउंट बेस्ड क्वेश्चन तीसरा हो गया। चौथा लिखा है आपका मिसलेनियस क्वेश्चन, यानी कि विविध प्रकार के प्रश्न, जो आप कहते हैं सर पेपर में सवाल तो आया पर पता ही नहीं चला कहाँ से आया। तो ऐसे क्वेश्चंस को हम इसमें सीखेंगे विविध, जिसमें सबका मिक्सअप होगा, सारी चीज़ें एक साथ इकट्ठी होकर आपके सामने आएंगी। तो मैं चलता हूं आज के पहले सवाल पर, और पहला सवाल एकदम बढ़िया सवाल, अच्छा सवाल आपके सामने है और आपको देखने को मिलेगा। पहला क्वेश्चन ये रहा स्क्रीन पर। पहला क्वेश्चन इसमें लिखा है, प्राइस बेस्ड क्वेश्चन है और मूल्य पर आधारित सवाल का टाइप का पहला सवाल है, on selling an article for one one two eight zero rupees a shopkeeper get the loss of six percent, what is the cost price of article. वस्तु का क्रय मूल्य पूछा है। एक दुकानदार ग्यारह सौ, ग्यारह हजार दो सौ अस्सी रुपये में एक वस्तु को बेचने पर छह परसेंट की हानि प्राप्त करता है, तो उसका क्रय मूल्य क्या होगा। आपको अब ये बात बिल्कुल स्पष्ट होनी चाहिए कि लास्ट क्लास में हमने सीखा था सीपी क्या होता है, एमआरपी क्या होता है, एमपी क्या होता है, ये सारी बातें हमने लास्ट क्लास में सीखी थी।
आपको क्या देखना है? आपको ये देखना है कि जब हमने सिक्स परसेंट के लॉस पर कोई चीज बेची और उसका जो प्राइस था वो ग्यारह हजार दो सौ अस्सी रुपये था। क्लियर? तो आपको ये बात बिल्कुल साफ समझ में आनी चाहिए कि छह परसेंट का लॉस हो गया तो ये वैल्यू कितने के बराबर थी? चौरानवे परसेंट के बराबर थी ग्यारह हजार दो सौ अस्सी की वैल्यू। अब मैं बात करता हूं आपसे किसी भी चीज के कॉस्ट प्राइस की। तो आपको एक बात याद रखनी है, आपको नहीं पता किसी भी चीज का कॉस्ट प्राइस क्या होता है, तो आपको सिंपल सी एक बात याद रखनी है कि सीपी से घबराना तो है ही नहीं। सीपी मान के चलिए मैंने ये मार्कर खरीदा, आपको नहीं पता कितने रुपए का था। मैंने ये वॉच खरीदी, आपको नहीं पता कितने रुपए की है। तो आप बिल्कुल एक सिंपल सी भाषा में कह सकते हैं कि सर जब आपने ये मार्कर या फिर ये वॉच जब आपने ये खरीदी होगी तो आपने इसका हंड्रेड परसेंट पेमेंट किया होगा। और लास्ट क्लास में मैंने आपको बड़े अच्छे से बताया था कि वस्तु का कॉस्ट प्राइस कभी नहीं बदलता, हमेशा बदलेगा तो वस्तु का सेलिंग प्राइस घटेगा तो सेलिंग प्राइस घटेगा, बढ़ेगा तो सेलिंग प्राइस बढ़ेगा। तो अब हम यहाँ कह सकते हैं कि हमें बताना है सीपी, और सीपी जो होता है वो हंड्रेड परसेंट होता है, यानी कि हंड्रेड परसेंट की वैल्यू हमें यहाँ फाइंड करनी है। तो इसका सॉल्यूशन क्या बनेगा, इलेवन थाउजेंड टू हंड्रेड एट्टी कितने की वैल्यू है, नाइन्टी फोर परसेंट की। आपको वैल्यू कितने की बतानी है, हंड्रेड परसेंट की। तो नाइन्टी फोर से इसको काट लेंगे आप, आ, वन टू ज़ीरो, एक सौ बीस बार, और ये हो जाएगा वन ट्वेंटी इंटू हंड्रेड, एक सौ बीस तो ये और हंड्रेड की two zero. Answer is twelve thousand. Option number A is the right answer of this question. हमें बड़े अच्छे से सीखा। बस सीपी चाहिए तो मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड, ये बात हमें याद रखनी है। अगर हमें किसी भी चीज का सीपी यहाँ कॉस्ट प्राइस आपको चाहिए तो आपको मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड करना पड़ेगा। और मुझे उम्मीद है ये क्वेश्चन आपकी बड़ी अच्छे से समझ में आया होगा। आंसर बारह हजार। ये जो क्वेश्चन आपके सामने दिख रहा है या जितने क्वेश्चन आएंगे आपके सामने वो सब प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं और वो किसी ना किसी साल में एसएससी एमटीएस हो गया, एसएससी का सीएचएसएल हो गया, सीपीओ हो गया, सीजीएल हो गया, या फिर मैं कहूँ अदर स्टेट लेवल एग्जाम में ये क्वेश्चन आए हुए हैं। अब हम आपके सामने चलते हैं दूसरे क्वेश्चन की तरफ। बड़ा अच्छा सवाल आपके सामने लिखा है, बिल्कुल एकदम बढ़िया सवाल। A shopkeeper sold an article for six one six zero rupees. एक दुकानदार एक वस्तु को इकसठ सौ साठ रुपए में बेचकर बारह प्रतिशत की हानि प्राप्त करता है।
तो वह चौदह प्रतिशत का लाभ कमाने के लिए करता है, तो वह चौदह प्रतिशत का लाभ कमाने के लिए उस वस्तु को किस मूल्य पर बेचे। इसके ऑप्शंस आपके सामने दिख रहे हैं आपको। पहला ऑप्शन है आठ हज़ार, दूसरा ऑप्शन है seven nine eight zero, seven thousand nine hundred eighty, तीसरा क्वेश्चन आपका ऑप्शन है फाइव फाइव सिक्स जीरो और आपका अगला क्वेश्चन है नाइन फाइव सिक्स जीरो। ये बड़ा अच्छा सवाल है, यानी कि सेलिंग प्राइस बताना है, सेलिंग प्राइस ही दिया हुआ है, सीपी का तो कोई मतलब ही नहीं है, है ना। लास्ट क्लास में अब मैंने आपको बताया था, जिन बच्चों ने नहीं पढ़ी है वो एक बार लास्ट क्लास जरूर देखें। और लास्ट क्लास में मैंने आपको बताया था कि सीपी को हम बिल्कुल भी चेंज नहीं कर सकते, घटेगा तो एसपी घटेगा, बढ़ेगा तो एसपी घटेगा। कहीं प्रॉफिट हो रहा है तो हंड्रेड प्लस, कहीं लॉस हो रहा है तो माइनस हंड्रेड, हम बड़े आराम से कर सकते हैं। तो जैसा इस क्वेश्चन में आपको मैं बताऊं, बड़ा साफ साफ हमें यहाँ दिख भी रहा है कि हमें इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करना है। इस क्वेश्चन में कहा कि सिक्स वन सिक्स जीरो रुपीज़ हमारे सामने लिखे हैं और ये जो है बारह परसेंट की हानि के बराबर है, तो हमें बतानी थी ये वैल्यू किसकी हो गई, एट्टी एट परसेंट की। ये बात बिल्कुल आपके माइंड में सेटअप होनी चाहिए। बारह परसेंट की लॉस कर दिया और हमारी वैल्यू हो गई सिक्स वन सिक्स जीरो। हमें जो वैल्यू बतानी है वो फोर्टीन परसेंट प्रॉफिट, यानी कि हंड्रेड प्लस करके लिख दो, एक सौ चौदह की वैल्यू बतानी है कितनी होगी। बिल्कुल साफ। तो हम जाके इसका सॉल्यूशन बना देंगे, six one six zero upon one one, sorry eighty eight आएगा नीचे, ये एट्टी एट की वैल्यू थी और हमें करना है मल्टीप्लाई बाय वन वन फोर, क्योंकि हमें सेलिंग प्राइस बताना है और इसकी कैलकुलेशन जब हम करेंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा आपका option number two seven nine eight zero. Answer is this of this question. Answer आ जाएगा सात हजार नौ सौ अस्सी। बड़ा अच्छा सवाल था, एसएससी का बड़ा हिट सवाल है, कई बार एग्जाम में आया भी है, क्योंकि सेलिंग प्राइस देके सेलिंग प्राइस ही हमसे पूछा है। तो हम इस क्वेश्चन को कर देंगे, हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। आप इसको बड़े अच्छे से मार्क कर सकते हैं, सेवन नाइन एट जीरो इस सवाल का आंसर। समझ में आया होगा, उम्मीद है मुझे आपकी समझ में बड़े अच्छे से आया होगा। अब हम चलते हैं अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर तीन हमारे सामने लिखा हुआ है। अगला क्वेश्चन हमारा लिखा हुआ है, a shopkeeper sold an article for rupees at twenty two percent profit. अरे ये तो बड़ा अच्छा सवाल है, ट्वेंटी टू परसेंट के प्रॉफिट पर ये बात हमारी लिखी हुई है। He sold it and no profit no loss, then he get eleven hundred rupees.
लॉस, ठीक है। फाइंड कॉस्ट प्राइस, एक दुकानदार एक वस्तु को 22% के लाभ पर बेचता है, यदि वह उसको न लाभ न हानि पर बेचता तो उसको ग्यारह सौ रुपये कम प्राप्त होते। तो वस्तु का क्रय मूल्य बताइए क्या होगा। ऑप्शंस हमारे सामने लिखे हुए हैं, 5000 है, 5500 है, 6000 है और 6500 है। बड़ा अच्छा सवाल आपके सामने आपको ये बोर्ड पे दिख भी रहा होगा। मुझे उम्मीद है आप लोग इसका आंसर बड़े अच्छे से लगा भी देंगे और बड़े अच्छे से आप इसको सॉल्व भी कर देंगे। तो सॉल्यूशन इसका क्या बनेगा प्यारे बच्चों, देखेंगे हम लोग। हमने कोई चीज खरीदी और हमने उस चीज को फिर बेचा। अब हमने जब किसी चीज को खरीद के बेचा तो खरीदने का तो प्राइस हमें यहाँ दिया भी नहीं है, ना हमसे पूछा है, पूछा है, हाँ पूछा है, लेकिन हमें नहीं पता। तो आपको ये पता होना चाहिए कि जब हमने कोई चीज़ खरीदी होगी तो हमने वो 100% पर खरीदी होगी। क्लियर? अब इसको उसने बेच दिया 22% के प्रॉफिट पर। ये हो गया जी 22% का प्रॉफिट, यानी कि वो वस्तु एक सौ बाईस रुपये क्या हो गए, सेलिंग प्राइस। मान लिया हमने 122 पर बेच दिया। तो क्वेश्चन कहता है कि उसको पहले से अब में कुल मिलाकर जो कम प्राप्त होते हैं वो ग्यारह सौ रुपये प्राप्त होते हैं। ये हमने लिख दिए ग्यारह सौ रुपये आपके सामने। क्वेश्चन ने कहा अब उसको वो चीज़ ना लाभ और ना हानि पर बेचनी है, यानी कि जितने की खरीदी उतने की ही वो उसको बेचे। तो जाहिर सी बात है 100 की खरीद कर 122 की बेच रहा था, अब उसको 122 की जगह वापस 100 की बेचनी है, तो उसको पहले से अब कितने कम मिलेंगे, 100 माइनस वन ट्वेंटी टू, तो 22 कम मिलेंगे। तो ये जो 1100 वैल्यू है ये कितने की है, 22 की। तो आपको क्या बताना है, कॉस्ट प्राइस। तो 100 की वैल्यू कितनी होगी, ये बात हम कह सकते हैं। और <coughs> आपका आंसर हो गया ट्वेंटी टू फाइव ज़ा वन हंड्रेड टेन, फिफ्टी टाइम्स काटेंगे और हंड्रेड इंटू फिफ्टी हमारा आंसर हो जाएगा 5000। और आप कह सकते हैं कि मेरे इस क्वेश्चन का जो आंसर आया, मैं कह सकता हूं ऑप्शन नंबर ए हमारा सवाल का आंसर बिल्कुल सही है, 5000। आप बड़े अच्छे से इसको टिक कर सकते हैं। क्लियर, समझ में आया? मुझे उम्मीद है ये सवाल आपकी समझ में आया होगा। बड़ा अच्छा सवाल था, एसएससी का बड़ा हिट सवाल है। देखो बेटा, अगर हमें पढ़ना है तो हमें तैयारी उसी हिसाब से करनी होगी कि हमें सिलेक्शन चाहिए। अगर सिलेक्शन नहीं लेना तो फिर कैसे ही पढ़ लो, उस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन आपको एनालिसिस करना है कि पेपर में क्वेश्चंस किस टॉपिक से कितने आते हैं, कौन सा क्वेश्चन ज़्यादा बार पूछा जाता है, कौन सा टाइप ज़्यादा बार पूछा जाता है, किस टॉपिक से कौन सा क्वेश्चन बार बार पूछा जा रहा है या कौन सा टाइप बार बार पूछा जा रहा है, या किस टॉपिक से कितने क्वेश्चन आ रहे हैं, किस लेवल के आ रहे हैं, तो ये सब चीज़ें हमें एनालाइसिस करनी है। पिछले तीन चार साल में कौन सा क्वेश्चन ज़्यादा पूछा गया, कौन सा क्वेश्चन कम पूछा गया, इन सब चीज़ों को आप सबको एनालाइसिस करना है। और जब तक आप एनालाइसिस नहीं करेंगे तब तक बात कैसे बनेगी। आपको एक कठोर मेहनत करनी है, तब हमें जाके सिलेक्शन मिलेगा। और मैं उम्मीद करता हूं कि आपको मैं वहां तक जरूर लेके जाऊंगा कि पेपर में किस टाइप के कितने क्वेश्चन पूछे जाते हैं, कौन-कौन से पूछे जाते हैं। और ये गारंटी है बेटा कि हम इतना आपको पढ़ा देंगे, इतना आपको दे देंगे कि आपके एग्जाम में सब कुछ मिलेगा यहाँ से। ठीक है, अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर आपके फोर की तरफ। क्वेश्चन नंबर चार, बड़ा अच्छा सवाल है, बड़ा हिट सवाल है एसएससी का। A man sold his goods at 4% loss. Had he sold it for 49.50 rupees more, he would have gained 5%. बिल्कुल अच्छी बात है। What is the cost price? वस्तु का क्रय मूल्य क्या होगा? हिंदी में क्वेश्चन है, एक व्यक्ति अपनी वस्तु को चार प्रतिशत हानि पर बेचता है, यदि वह उसे उनचास रुपये पचास पैसे अधिक में बेचता तो उसको पाँच प्रतिशत का लाभ होता, तो वस्तु का क्रय मूल्य क्या है, हमसे कॉस्ट प्राइस हमसे पूछे। तो आपको ये बात पता होनी चाहिए कॉस्ट प्राइस क्या है। कॉस्ट प्राइस हो गया हमारा हंड्रेड, ठीक है, ये मान लिया हमने सौ की वस्तु खरीदी, अब उसको हमने फोर परसेंट के लॉस पर बेच दिया, यानी कि ये वैल्यू कितने की हो गई, नाइन्टी सिक्स परसेंट के बराबर, ये हो गया फोर परसेंट लॉस। अगर वह उसे forty nine point five zero रुपए अधिक में बेचता तो उसको जो हानि हो रही थी चार परसेंट, वो प्रॉफिट पे जाके उसको होता पांच परसेंट का प्रॉफिट, यानी कि वो वैल्यू होती एक सौ पांच के बराबर। ठीक है, ये बात समझ में आई, बिल्कुल आसान सी बात थी। अब क्वेश्चन ने हमसे कहा जब वैल्यू वन जीरो फाइव हो गई कहां से, नाइन्टी से, नाइन्टी सिक्स से, तो ये बढ़ी कितनी होगी? ये जाहिर सी बात है आपके सामने दिख रही है वन जीरो फाइव इंटू ninety six, ये बढ़ी आपकी फाइव और फोर नाइन, तो फोर्टी नाइन पॉइंट फाइव की जो वैल्यू हो गई ये कितने के बराबर हो गई, नाइन के बराबर, क्योंकि हमारे हिसाब से तो नौ बढ़ी लेकिन क्वेश्चन के हिसाब से फोर्टी नाइन पॉइंट फाइव जीरो। हमें क्या बताना है, कॉस्ट प्राइस। आपको मैंने अभी बताया कि अगर आपको कॉस्ट प्राइस पे जाना है तो आपको वैल्यू को कितना मानना पड़ेगा, हंड्रेड मानना पड़ेगा, मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड। नाइन से आप इसको काट दो, ये 5.5 आ जाएगा। तो आपका आंसर कितना आ जाएगा? ऑप्शन है 550, बिल्कुल अच्छी बात है, आपका आंसर ऑप्शन आ गया डी ऑप्शन, आंसर is 550 रुपये। हम कह सकते हैं कि हमारा आंसर बिल्कुल अच्छा होगा, अच्छे से समझ में भी आया होगा। Option number D right answer, समझ में आया। तो कुछ नहीं है, ज़्यादा कठिन भी नहीं है, हमें बिल्कुल चीज़ों को ऐसे समझना है जैसे हम एक कोई काम इंटरेस्टिंग तरीके से कर रहे हैं। जब तक बेटा हम किसी चीज़ में इंटरेस्ट नहीं लेंगे तब तक वो चीज़ें हमारी समझ में प्रॉपर अच्छे से बिल्कुल भी नहीं आएंगी। जैसे जैसे हम क्वेश्चंस को आगे बढ़ाते जाएंगे हमारे क्वेश्चंस का लेवल बिल्कुल ऐसे एक एक करके आगे बढ़ता चला जाएगा। अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव पर। आपके सामने एक बड़ा अच्छा सवाल लिखा है और मैं उम्मीद करता हूँ ये सवाल आपको समझ में भी आना चाहिए क्योंकि ये वास्तव में ही बहुत अच्छा सवाल है। ठीक है, कट नहीं रहा होगा, बिल्कुल अच्छे से दिख रहा है, बिल्कुल दिख रहा है। Parth earns 15% on an investment but losses 5% on another investment. बिल्कुल अच्छी बात है। If the ratio of two investments is three ratio five, बिल्कुल सही है, चलो ठीक है। Then find the combined loss percentage. SSC का बड़ा हिट सवाल है बेटा, कई बार ये एग्जाम में पूछा भी जा चुका है। पार्थ एक निवेश पर 15% का लाभ अर्जित करता है जबकि एक अन्य निवेश पर उसे 10% की हानि होती है। उसके ये दो निवेश जो हैं उनका जो रेशियो है वो थ्री रेशियो फाइव है, तो हमसे पूछा था कंबाइंड लॉस परसेंट। अच्छा, इसमें लॉस ही होगा तो लॉस परसेंट पूछा है तो बिल्कुल सही बात है, लेकिन हमें यहाँ ऑप्शन में कहीं प्रॉफिट लॉस ही नजर नहीं आ रहा है तो क्या करेंगे? तो अब तो समझो अच्छे से। क्वेश्चन ने कहा दो इन्वेस्टमेंट है, चलिए दो इन्वेस्ट हम कर लेते हैं। ये हमारा पहला इन्वेस्टमेंट हो गया, ये हमारा बेटा दूसरा इन्वेस्टमेंट हो गया। इस क्वेश्चन को हम दोनों तरीके से समझाएंगे आपको, आप बिल्कुल अच्छे से समझना। पहला इन्वेस्टमेंट जो लिखा है, दोनों जो इन्वेस्टमेंट लिखे हैं वो थ्री रेशियो फाइव के रेशियो में आपके सामने लिखे हैं। जब चीज कोई रेशियो में लिखी है तो आपको ये बात पता होना चाहिए कि रेशियो में जब कोई चीज आ गई तो उसके आगे पीछे यानी कि पीछे हम कितनी ही जीरो बढ़ा लें, अपनी कैलकुलेशन आसान करने के लिए उन जीरो का कोई महत्व नहीं होता। भाई हंड्रेड थ्री ज़ा three hundred and hundred five five hundred, ये रेशियो में है तो दोनों जीरो से दोनों जीरो फिर कट जाएंगी, लेकिन हमारी वैल्यू क्या रहेगी थ्री और फाइव। लेकिन हम अपनी कैलकुलेशन को आसान करने के लिए इसको थ्री हंड्रेड और इसको फाइव हंड्रेड मान लेते हैं। चलिए अब मान ही लिया है, तो जब मैंने इसको थ्री हंड्रेड माना तो मुझे पता चला कि पहले वाले पर उसको फिफ्टीन परसेंट का प्रॉफिट हुआ, बिल्कुल मान लिया। तो फिफ्टीन थ्री ज़ा फोर्टी फाइव यानी कि उसको पैंतालीस रुपये का प्रॉफिट हुआ। तो मैं लिख सकता हूँ कि टोटल कितना हो जाएगा, टोटल हो जाएगा तीन सौ पैंतालीस।
दूसरे वाले पर उसको टेन परसेंट का क्या हो गया बेटा, लॉस हो गया। तो टेन फाइव से फिफ्टी रुपये का लॉस हो गया, तो वो वैल्यू कितने के बराबर हो गई, फोर हंड्रेड फिफ्टी, यानी कि आप कह सकते हैं कि वो वैल्यू हो गई चार सौ पचास रुपये के बराबर। बिल्कुल समझ में आया, बिल्कुल आसान सी बात लिखी हुई है। अब इसको करना क्या है, हमने जो इन्वेस्टमेंट किया वो थ्री हंड्रेड एंड फाइव हंड्रेड, वो टोटल हमने एट हंड्रेड का इन्वेस्टमेंट किया। हमें मिला कितना, थ्री फोर्टी फाइव एक बार मिला, फोर फिफ्टी एक बार मिला, हमने दोनों को ऐड किया तो ये हो गया सेवन हंड्रेड नाइन्टी फाइव। आठ सौ रुपया इन्वेस्ट किया, मिला सात सौ पचानवे, तो हमें जाहिर सी बात है घाटा हो गया, यानी कि आंसर लॉस परसेंट में पूछा था तो बिल्कुल सही पूछा था, हमें बिल्कुल लॉस्ट परसेंट पे ही जाना है। अब हम देखेंगे लॉस कितने रुपए का हुआ, तो बेटा लॉस हुआ यहाँ पर पांच रुपए का। कितने पर हुआ, आठ सौ पे। तो सीपी पूछा है, सीपी पूछा है नहीं, परसेंट पूछा है, तो सौ की वैल्यू कितनी होगी, दोनों जीरो से ये दोनों जीरो कट जाएंगी और हमारा आंसर आ जाएगा फाइव बाय एट, यानी कि ऑप्शन नंबर डी आपको दिख रहा होगा, option number D five by eight आपका आंसर आ गया कि आपको फाइव बाय एट का लॉस होगा। और इसको आगे अगर सॉल्व करवाता है पेपर में ऑप्शन या तो फाइव बाई एट मिलेगा या आगे और सॉल्व करवाएगा तो ऑफ करके लिख देना बेटा zero point six two five percent आएगी इसकी वैल्यू जब हम एट का डिवाइड फाइव में लगाएंगे। ठीक है, मुझे उम्मीद है ये सब बातें आपकी समझ में आ रही होंगी बड़े अच्छे से। अब बेटा है क्या बात, बात आपको समझनी है, है ना, कि बात क्या है। बात यह है कि हमें चीज़ों को उस तरीके से पढ़ना है कि हम चीज़ों को एकदम आसान आसान तरीके से समझते हुए चले जाएं। फंसना है नहीं, क्योंकि बेटा आपको पता होना चाहिए कि क्वेश्चंस में हम कभी-कभी ऐसे फंस जाते हैं कि हमें पता ही नहीं चलता कि हम कर क्या रहे थे, हमें करना क्या था। तो आपको अब ये चीज़, आपको एक सामने क्वेश्चन दिख रहा है, आपको ये बात बिल्कुल साफ नज़र आ रही होगी क्वेश्चन में कि आ, दिख रहा है क्वेश्चन, हाँ दिख रहा है क्वेश्चन। चलिए, क्वेश्चन बड़ा अच्छा है, एसएससी का सवाल है, बड़ा हिट सवाल है। क्वेश्चन लिखा हुआ है, अरे ये तो बड़ा अच्छा सवाल है, इस सवाल का कंफ्यूजन आज हम दूर कर देंगे आपका। बहुत बच्चों को डाउट होता है, सर इसका आंसर तो ये होना चाहिए, इसका आंसर तो ये होना चाहिए, ये क्वेश्चन ऐसे आना चाहिए, ये क्वेश्चन ऐसे आना चाहिए। तो ये सब बातें हम आज बिल्कुल अच्छे से आपको एक एक करके समझाएंगे। समझना क्या है बेटा, सबसे पहले ये देखो कि समझना क्या है, मैं आपको बता देता हूँ समझना क्या है हमें।
चलिए, समझना हमें ये था कि क्वेश्चन जो इस टाइप के आते हैं, दो टाइप के क्वेश्चंस बेटा इसमें आते हैं। एक तो आंसर तीन टाइप के आते हैं। एक में तो आंसर हमारा आता है लॉस में, एक हमसे पूछा जाता है रुपए में, और एक हमसे हमारा जो टाइप बनता है वो बनता है नो प्रॉफिट और नो लॉस का केस। तो तीनों टाइप हमें बेटा अच्छे से यहाँ समझने हैं और अच्छे से हमें यहाँ आपके सामने आपको ये करने हैं। तो मैं फिर दोबारा से आपको कुछ चीज़ें सिखाता हूँ और जिन पे हमें चलना है उनको आज आप बड़े अच्छे से सीखेंगे एक एक करके। क्वेश्चन में हमें सीखना क्या था? क्वेश्चन में हमें ये सीखना था कि जब हमने ये सीखा, देखो ये देखो यहाँ पे, ठीक है, यहाँ हमें एक बात बिल्कुल अच्छे से सीखनी, हमें जो पढ़ना है वो पढ़ना है सक्सेसिव परसेंट चेंज मेथड, ठीक है। इसको हम कहते हैं प्रतिशत क्रमागत बदलाव, ठीक है। इसमें आपके तीन टाइप के क्वेश्चन बनते हैं। पहला चीज तो परसेंट में आंसर पूछा जाता है, दूसरी वाली बात आपसे रुपए में आंसर पूछा जाता है, और तीसरी वाली बात एक केस बनता है आपका नो प्रॉफिट नो लॉस। ये तीनों बातें हमें बड़े अच्छे से ध्यान में रखनी है, क्योंकि इन तीनों बातों में से हमें कोई ना कोई बात पेपर में बेटा जरूर मिलती है। तो ध्यान क्या रखना है, पहले टाइप की मैं आपसे बात करता हूं। क्वेश्चन ने कहा कि कहीं हमें 20% का प्रॉफिट हो गया, प्रॉफिट के लिए ऐसे संबंध लगा दिया, फिर हमें दोबारा में उसी क्वेश्चन में 20% का लॉस हो गया, या फिर हम इस बात को आगे पीछे भी करके लग सकते हैं, पहले हमें 20% का लॉस हो गया और फिर दोबारा से हमें इसमें 20% का प्रॉफिट हो गया। ये बात बेटा आपको अच्छे से सीखनी है, ये बात आपके माइंड में सेटअप होनी चाहिए। जब तक आप इस बात को नहीं सीखेंगे तब तक आंसर तो आप रट के दे सकते हैं, मैं मानता हूं कि इन सवालों के आंसर रट सकते हैं, लेकिन बेटा जब तक आप प्रॉपर इसको सीखोगे नहीं कि ये है क्या, तब तक समझ में कैसे आएगा, है ना। समझना भी जरूरी है। देखो ये एक फॉर्मूला होता है इस क्वेश्चन को करने का, मैं आपके सामने लिखता हूं। ये होता है A plus B plus A B upon hundred. ये बहुत सारी किताबों में आपके सामने लिखा होता है ऐसे करके, x plus y plus X Y upon hundred, या फिर कई जगह ये ऐसे भी लिखा होता है एक्स स्क्वायर अपॉन हंड्रेड, यानी कि ये इस तरीके से लिखा होगा तो ये हमेशा लॉस में आएगा, है ना। ये बात इसकी फिक्स होती है। इन फॉर्मूलों को हम सॉल्व कर लेते हैं।
ये होता क्या है, ये बिल्कुल साफ है कि ए का मतलब पहला नंबर होता है, बी का मतलब दूसरा नंबर होता है। जब हमसे दूसरी बात की गई यहाँ पर, तो दूसरी बात में मैंने आपके सामने लिखा कि हमें कहीं पहले टेन परसेंट का घाटा हो गया और दोबारा में हमें कहीं टेन परसेंट का प्रॉफिट हो गया। या फिर ये बात हमें दूसरी भाषा में लिखी हुई है आगे पीछे करके कि पहले हमें टेन परसेंट का प्रॉफिट हो गया और बाद में हमें टेन परसेंट का क्या हो गया बेटा, लॉस हो गया। ये दोनों बातें हमारे सामने लिखी हुई हैं। अब होता क्या है, करते कैसे हैं, तो पहली बात को हम सीखेंगे। पहली बात को सीखेंगे तो ये लिखा है ट्वेंटी परसेंट का प्रॉफिट, तो प्लस बीस माइनस बीस, क्योंकि दूसरी हानि है, तो प्लस बीस इंटू माइनस बीस अपॉन क्या हो जाएगा बेटा, हंड्रेड हो जाएगा। ये पांच बार कटेगा, ये कितनी बार कटेगा, चार बार कटेगा। ये दोनों प्लस माइनस कट जाएंगे, प्लस माइनस माइनस, तो बेटा ये आ जाएगा माइनस का फोर परसेंट। तो हम इसको ऐसे यहाँ भी सॉल्व कर सकते हैं। लेकिन ध्यान में रखने वाली बात यह है कि अगर किसी भी क्वेश्चन में आपसे बीस बीस दिखा हो, एक बार प्रॉफिट हो एक बार लॉस हो, तो उसका आंसर आप ऑलवेज कितना लगाएंगे बेटा, फोर परसेंट लॉस। और ऐसे ही जिस तरीके से हमने इस क्वेश्चन को सॉल्व किया, हम इस क्वेश्चन को भी सॉल्व करेंगे और इसका जो आंसर आता है बेटा दस दस का, वो आपका आता है, हमेशा याद रखना है, वो आंसर आता है आपका ऑलवेज आंसर जो आएगा आपका वो आएगा बेटा वन परसेंट का लॉस। ठीक है, ये दोनों बातें समझ में आई, अच्छे से रखनी है। अब जो रुपए में आएगा उसको हम क्वेश्चन के साथ पढ़ेंगे, और एक जो केस है वो नो प्रॉफिट नो लॉस का, ये बात यहाँ याद रखनी है कि जब भी पहले दो चीजें, या तो परसेंट आंसर या फिर रुपीज आंसर, पहले इन दोनों चीजों में लॉस क्यों होता है, क्योंकि हम इन्हें बेचते हैं। जब हम किसी चीज को खरीद के बेचेंगे तो या तो हमें प्रॉफिट होगा या हमें लॉस होगा। लेकिन जब हम किसी चीज को खरीद रहे होंगे उसको लॉस और प्रॉफिट पर कैलकुलेट करेंगे, सेम सेम परसेंट होना चाहिए उसके लिए, तो उसमें जो आंसर आता है वो आता है नो प्रॉफिट और नो लॉस का। तो ये दोनों केस आपकी समझ में आए होंगे, तीनों केस, और इस केस को हम अब आपके सामने आगे पढ़ेंगे और यही क्वेश्चन हमारे सामने आ गया है बोर्ड पे। देखो बड़ा अच्छा सवाल है, ये बड़ा अच्छा सवाल है, ये हमारे सामने लिखा भी हुआ है और इसको हम थोड़ा सा छोटा कर देते हैं ताकि आपको साफ-साफ दिखे। ये क्वेश्चन लिखा है आपके सामने बोर्ड पे, a dealer sold two TV sets for ninety eight hundred rupees, each one he gained ten percent and on the other he lost ten percent. The dealer's loss और gain percent in this transaction. एक विक्रेता ने दो टीवी में सेटों में से प्रत्येक को नौ हज़ार आठ सौ रुपये में बेचा, एक पर उसे दस परसेंट का लाभ हुआ और एक पर उसे दस परसेंट की हानि हुई। बिल्कुल अच्छा सवाल, एकदम जबरदस्त, आपकी समझ में आना चाहिए। मुझे उम्मीद है यह सवाल आप बड़े अच्छे से कर सकते हैं। कैसे करेंगे बेटा, देखो अभी मैंने समझाया कि जब हमें ऑप्शंस यहाँ साफ-साफ दिख रहे हैं कि सभी जो ऑप्शंस हैं वो परसेंट में दिए हुए हैं, यानी कि हमारा जो आंसर है वो हमसे प्रतिशत में पूछा है। एक बार हमें 10% का क्या हो रहा है, लाभ हो रहा है, और एक बार हमें 10% का क्या हो रहा है, घाटा हो रहा है। तो आप जाइए और आपको बिल्कुल याद होगा, अभी हमने सीखा कि जब 10-10 दिखे तो ऐसे आंसर में या ऐसे ऑप्शन में हमें ढूंढना है 1% लॉस कहाँ है, और हमारा आंसर आ जाता है 1% लॉस। और एक और बात बेटा जो ध्यान रखने की है कि जिन सवालों में परसेंट दिया हो और उनका उत्तर भी प्रतिशत में पूछा हो, ऐसे सवालों में जो ये वैल्यूज़ लिखी होती है ना आपके सामने, इनका कोई अहम रोल नहीं होता। इनके बिना भी हम सवालों को कर सकते हैं, इनके बिना भी हम सवालों को अच्छे से लगा सकते हैं। तो ये बातें बिल्कुल आपको एक एक करके अच्छे से सीखनी है, ये बातें बिल्कुल आपकी समझ में अच्छे से प्रॉपर आनी भी चाहिए। देख लो बेटा बोर्ड पे अच्छा सवाल आपको दिख रहा है, एकदम अच्छा सवाल है। इसी तरीके का आपका दूसरा सवाल आपके सामने बोर्ड पे मैं लगाता हूँ। सवाल देखिएगा कितना अच्छा है। सवाल आपको दिखेगा, देखिए सवाल देखिए, सवाल आपको यहाँ दिख रहा है, ये, ये दिख रहा है, अब तो नहीं कट रहा होगा, नहीं कट रहा होगा। चलिए क्वेश्चन दिख रहा है आपको, एक मकान तथा एक दुकान में से प्रत्येक को 1 लाख रुपए में बेचा गया, बिल्कुल सही बात है। मकान पर 20% की हानि तथा दुकान पर 20% का लाभ हुआ, तो कुल सौदे का परिणाम क्या था। एकदम अच्छा सवाल, आप जाएँगे ऑप्शन ढूंढेंगे कि ये तो 4% लॉस हो गया, अरे वाह एकदम बढ़िया, इतना अच्छा सवाल, इतना अच्छा पढ़ना कहाँ मिलेगा कि सवाल देखा नहीं कि उत्तर माइंड में आ गया, 4% लॉस। तो बेटा एक चीज़ और है, अब मैंने आपके सामने ये ऑप्शंस लिख दिए, आ, ये वाले ऑप्शंस मैंने आपके सामने लिख दिए कि हमें दिख रहा है यहाँ पर, देखो ध्यान से देखना है, हमें यहाँ दिख रहा है कि हमारे ये ऑप्शंस लिखे हुए हैं, लेकिन इन ऑप्शंस में हमें एक चीज़ और करनी है कि कुल सौदे का परिणाम क्या रहा, तो then find percent में अलग बताना है और आपको ये सवाल रुपए में अलग बताना है, यानी कि ये सवाल हमें दोनों बातों में बताना है, परसेंट में भी रुपीज़ में भी। इसके रुपीज़ के जो ऑप्शंस हैं मैं लिख देता हूँ आपके सामने। इसका पहला ऑप्शन है 1/12 लाख का प्रॉफिट, ठीक है। दूसरा उसका ऑप्शन मैं आपके सामने लिख देता हूँ आपका five by six lakh profit. चौथा ऑप्शन मैं आपके, सॉरी तीसरा ऑप्शन मैं आपके सामने लिखता हूँ इसका तीसरा ऑप्शन इसका, इसका तीसरा ऑप्शन हो जाएगा, देखो अब देखेंगे दोबारा से, इसका पहला ऑप्शन मैं आपके सामने लिखूंगा in rupees and in percent में दोनों में बताना है। पहला ऑप्शन वन बाय ट्वेल्व लाख का आपका लॉस, दूसरा ऑप्शन वन बाय ट्वेल्व लाख का आपका प्रॉफिट, ठीक है। इसमें ये पहला ऑप्शन है, ये दूसरा ऑप्शन है, ये तीसरा ऑप्शन बेटा आपका हो जाएगा, इसमें लिखा है वन बाय फिफ्टीन लाख का लॉस, और ये आपका बेटा चौथा हो जाएगा, इसमें लिखा है वन बाय फिफ्टीन लाख का आपका प्रॉफिट। यानी कि ये चार सवाल हमें बताने हैं और एक ही सवाल में हमें दो सवाल भी करने हैं। अब इसमें हम जब दो सवाल हम करेंगे तो दोनों सवालों में हमें एक बात बिल्कुल अच्छे से समझ में आ रही है, दोनों सवालों में हमें बिल्कुल अच्छे से एक बात समझ में आ रही है, वो ये है कि एक मकान और एक दुकान, जब हम इस सवाल को परसेंटेज पे करेंगे तो इसका आंसर आना चाहिए चार परसेंट का लॉस। लेकिन जब हम दोबारा से पहुंचे कि रुपए में क्या होना चाहिए तो हमारी आंखों के सामने तारे टिमटिमाने लगे कि अरे अब क्या होगा, ये तो बात बड़ी पंगे वाली फंस गई, अब क्या करें। तो बेटा अब कुछ नहीं करना, अब तो सवाल सॉल्व करना है, अब जो होगा वो तो होगा ही होगा, कांड तो तुम्हारे साथ अब होगा। तो अब सोचना क्या है, अगर इस सवाल को हम परसेंट पे करते हैं तो हम आंख मीच के जाएंगे और हमारा आंसर हो जाएगा फोर परसेंट लॉस, क्योंकि इस बात को हमने बड़े अच्छे से सीखा, समझा और मैंने आपको समझाया भी है। लेकिन इसमें जब बात आई रुपए की, तो आपको रुपए में क्या सीखना है, आपको रुपए में ये सीखना है बेटा कि एक लाख का तो मकान है और एक लाख की आपकी दुकान है, दोनों कितने रुपए के हैं। सबसे पहली बात तो सर हमारी दोनों चीज़ें टू लाख रुपीज़ की हैं, क्लियर। जब दोनों चीज़ें टू लाख रुपीज़ की हैं और हमें एक पर तो हो रहा है सर फोर परसेंट का लॉस और सॉरी ट्वेंटी परसेंट का लॉस, एक पर हो रहा है ट्वेंटी परसेंट का प्रॉफिट, तो दोनों पर जो लॉस हुआ वो कितने का हुआ सर, फोर का हुआ। तो हमारी वैल्यू बची कितनी, नाइन्टी सिक्स। तो टू लाख पे कितना लॉस होना चाहिए, हम बिल्कुल इस तरीके से इस वैल्यू को रुपए में चेंज कर सकते हैं। बहुत से बच्चे कहते हैं सर इसका आंसर तो चार हज़ार लॉस आना चाहिए, लेकिन बेटा चार हज़ार लॉस तब आता जब ये आंसर किस पे होता, परचेजिंग पे होता, इसको हम खरीदते, लेकिन इसको हम क्या कर रहे हैं, बेच रहे हैं। तो ये हो जाएगा बेटा आपका फोर टू ज़ा एट अपॉन नाइन्टी सिक्स लाख, एट वन ज़ा एट एंड एट ट्वेल्व ज़ा नाइन्टी सिक्स, तो हमारा आंसर हो गया वन बाय ट्वेल्व लाख का लॉस, क्योंकि लॉस तो इसलिए आएगा क्योंकि पहले से ही लॉस हो रहा है। तो ये हमारा आंसर, ये बात आपकी समझ में आई होगी, मुझे उम्मीद है मैं आपको ये बात अच्छे से समझा पाया हूँ। तो इस सवाल को आप देखो बेटा अच्छे से, एक बार अच्छे से प्रॉपर तरीके से समझो। और ये सवाल बड़ा अच्छा सवाल है, एसएससी का बड़ा हिट भी सवाल है, ये बार बार एग्जाम में आ भी रहा है, ठीक है।
अब हम चलते हैं बेटा आज के क्वेश्चन नंबर आठ की तरफ। आठवां क्वेश्चन बड़ा अच्छा, अरे वाह, दिल खुश हो जाएगा तुम्हारा क्वेश्चन देख के, क्वेश्चन करने के लिए। और मुझे उम्मीद है कि इसका आंसर आप बोर्ड पे देख भी रहे होंगे और मुझे उम्मीद है कि आप इसका आंसर बताने की कोशिश भी कर रहे होंगे कि इसका आंसर आना कितना चाहिए था और आप इसको बता भी पा रहे होंगे। इसका आंसर बिल्कुल क्वेश्चन पढ़ो। एक दुकानदार दो वस्तुओं में से प्रत्येक को उन्नीस सौ पचास रुपये में खरीदता है। पहली को खरीदता है, खरीदता है, खरीदता पे ध्यान रखना, खरीद रहा है। पहली को बारह परसेंट के लाभ पर तथा दूसरी को बारह परसेंट की हानि पर बेचता है। अरे मैं तो कुछ बात ही नहीं कहता, मैं तो आपसे ये कह रहा हूँ कि जाहिर सी बात है दोनों चीज़ें उसने कितने रुपए की खरीदी, सौ सौ रुपए की खरीदी। ये कॉस्ट प्राइस है बेटा, देखो ये क्या है बेटा, कॉस्ट प्राइस। मैंने माना कि पहली वस्तु का भी कॉस्ट प्राइस सौ है, दूसरी का भी कॉस्ट प्राइस सौ है। यहाँ लिख लेते हैं सेलिंग प्राइस, ठीक है। सेलिंग प्राइस भाई उन्नीस सौ पचानवे पे भी आंसर उतना ही आएगा। आप उन्नीस सौ पचानवे का बीस परसेंट एक बार प्रॉफिट निकालो, एक बार बीस परसेंट आपका लॉस निकालो, तो वैल्यू को रखोगे तो भी सेम आएगी। लेकिन मैं आपको क्या बताया, मैं आपको ये बताया कि हमें सीपी के प्राइस पर तो जाना ही नहीं है, क्योंकि आप वहां जाओगे तो फंसोगे। आपको क्या याद रखना है, आपको याद ये रखना है बेटा कि सीपी का मतलब हो गया कॉस्ट प्राइस, और कॉस्ट प्राइस का मतलब हो गया जब हम किसी भी प्राइस पर किसी वस्तु को खरीदते हैं तो हमें नहीं पता हमने कितने रुपए की खरीदी। तो मैंने आपसे कहा कि हम मान लेते हैं कि जब हमने वो वस्तु खरीदी होगी तो हमने उसका हंड्रेड परसेंट पेमेंट दुकानदार को किया होगा, तो वस्तु हमें मिल गई होगी। यानी कि सीपी हो गया इसका सौ, ये भी सौ हो गया। पहली और दूसरी अलग अलग प्रत्येक हमने कर दी। पहली वाली पर उसको बारह परसेंट का क्या हुआ बेटा, बारह परसेंट का प्रॉफिट हुआ, लाभ। तो ये कितने रुपए की हो गई, एक सौ बारह रुपये की। दूसरी वाली पर उसे बारह परसेंट की क्या हुई जी, हानि हुई, तो ये कितने रुपए की होगी, अट्ठासी रुपये की। तो मैं दोनों को जोड़ लेता हूँ, ये भी दो सौ रुपये और ये जोड़ लेता हूँ, गलत हो गया, एक बार दोबारा देखो। हमने कोई चीज़ सौ रुपये की खरीदी, ठीक है, और हमने उसको बारह परसेंट के लाभ पर बेचा। ये सीपी है, ये सीपी है और ये एसपी है। सौ रुपये की खरीदी और हमने इसको बारह परसेंट के लाभ पर बेचा, तो ये होगी बेटा एक सौ बारह रुपये की, ठीक है। हमने दूसरी वस्तु सौ रुपये की खरीदी, इसको हमने बारह परसेंट की हानि पर बेचा तो ये अट्ठासी रुपये की हो गई। तो हमने खरीदी कितने रुपए की, दो सौ रुपये की, और हमने बेची कितने रुपए की बेटा, दो सौ रुपये की। तो हम कह सकते हैं हमने जितने की खरीदी उतने की बेची। तो सेलिंग प्राइस भी इक्वल है किसके, कॉस्ट प्राइस के, और कॉस्ट प्राइस भी इक्वल है किसके, सेलिंग प्राइस के। तो हम कह सकते हैं हमारा जो आंसर आएगा option number four, no profit no loss, इस केस में बनता है बेटा नो प्रॉफिट और आपका बेटा दूसरा हो गया नो लॉस। ये एक केस होता है। आप अब यहाँ कह सकते हैं सर हमें प्रॉफिट लॉस नहीं होगा क्योंकि हम यहाँ चीज़ों को खरीद रहे थे, हम यहाँ चीज़ों को बेच नहीं रहे थे। जब बेचते हैं तो बेटा लॉस होता है ऑलवेज, और जब खरीदते हैं तो हमें सेम परसेंट पे तो हमें नो प्रॉफिट और नो लॉस होता है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। आज का क्वेश्चन नंबर नौ। ये सवाल बड़ा अच्छा है, ये सवाल बड़ा अच्छा है। इस सवाल को हमें बड़े अच्छे से लगाना भी है और बड़े अच्छे से इस सवाल को हमें बेटा करना भी है, और मुझे उम्मीद है कि आप इस सवाल का उत्तर मुझे देंगे भी। ठीक है। एक व्यापारी वस्तुओं के मूल्य को ऐसे अंकित करता है कि उसे 40 प्रतिशत का लाभ हो, यानी कि एमपी इसका 140 है, 8% उसने माल भेजा जो आग में जलकर खराब हो गया, 22% मटमैला हो गया, सॉइल्ड हो गया, और बेटा उसने लागत मूल्य से आधे मूल्य पर उस 22% को बेचा। बिल्कुल सही बात है। यदि बचे हुए को वो किस पर बेचता? अधिकतम यानी कि मार्क्ड प्राइस पर बेचता, एमपी पर बेचता, तो उसका लाभ परसेंट बताइए। बड़ा अच्छा सवाल है, बड़े अच्छे से हम इसको करेंगे। चलिए कैसे करेंगे? हम करेंगे सीपी। हमने माना सीपी हमारा कितना है 100, हमने उसको अंकित किया एमपी यानी कि प्रॉफिट 40 होना चाहिए, तो हमने एमआरपी कितना कर दिया उसका 140। सीपी हमारा 100 होना चाहिए और एमआरपी हमारा होना चाहिए बेटा 140, तभी इस सवाल को हम अच्छे से कर पाएंगे, क्योंकि आपको पता होना चाहिए जब 40% का प्रॉफिट लेगा तो एमपी 140 हो जाएगा। अब हमने क्या किया, हमने इस 100 को बेचना शुरू किया। इस 100 में से हमने सबसे पहले कितना बेचा, 8% बेचा, और जब हमने सबसे पहले 8% बेचा तो 100 का 8 बेटा कितना होता है, 8 ही होता है, और वो आग में जलकर खराब हो गया, लॉस्ट इन फायर, तो बेटा वो कितने रुपए का हो गया, 0 रुपए का। सही है। दूसरा 22% की बात मैंने की, तो 22% बेटा कितना होता है, 22 ही होता है, और जितने का हमने खरीदा लागत मूल्य के आधे मूल्य यानी कि 50% पर बेच दिया इसको हमने, तो 22 का 50% बेटा कितना होता है, यानी कि आधा कितने रुपए, 11 रुपए। अब हमने बात की बचे हुए की, सी <coughs> आगे लिखा है यदि बाकी को अधिकतम 22 और 8 30 बेच दिया तो बेटा बचा कितना, 70% यानी कि 70, और इस 70 को हम अधिकतम मूल्य पर बेचेंगे यानी कि एमआरपी पर, और एमआरपी पर जब हम इसको बेचेंगे तो एमआरपी कितना है 140% और 140 पर बेचेंगे तो 14 सत्ते कितने होते हैं बेटा 98, 14 सेवन ज़ा 98। चलो अब हमने बेच हमारी खत्म हो गई, तो हमने बेचा कितने का, ये बेचा हमने 1 0 और 8 और 1 9, 109 रुपये का हमने इसको बेचा। हमने खरीदा कितने का था, 100 का था, तो हमने कोई चीज़ सीपी यानी कि हमने कोई चीज़ खरीदी कितने रुपए की, 100 रुपए की, और हमने कोई बेच दी कोई चीज़ कितने रुपए में, 109 रुपए में। तो आप बिल्कुल इस सवाल को कहना चाहते थे, आप कह सकते थे आप बिल्कुल सिंपल सी भाषा में कह सकते थे कि हम प्रॉफिट तो 40 परसेंट का ही लेना चाहते थे, लेकिन जब हमें प्रॉफिट हुआ, इसमें घटते बढ़ाते आग लग गई, मटमैला हो गया, धुंधला हो गया, जो भी था, जो भी कहानी इस सवाल में हुई, उसके बाद हमें 100 की चीज़ 109 में बेचनी पड़ी। और जब हम 100 की खरीद के 109 में बेचेंगे तो साफ साफ हमें पता चलेगा कि हमें केवल वहाँ 9 परसेंट का ही प्रॉफिट होगा। Option number B right answer of this question. यानी कि हम कह सकते हैं हमें यहाँ पर केवल जो फ़ायदा हुआ बेटा वो केवल 9 परसेंट का हुआ। ये बात आपकी बिल्कुल अच्छे से समझ में आनी चाहिए और मुझे उम्मीद है कि ये बात आपकी समझ में भी अच्छे से आई होगी। और आज की क्लास का आखिरी सवाल, 10 क्वेश्चन बेटा हम पढ़ा करेंगे रोज, डेली आपके सामने अब क्लास आया करेगी। ऐसा नहीं होगा कि आज क्लास नहीं आ रही है कल आ रही है, अब प्रॉपर वे में आपको क्लास मिलेगी maths की भी, ताकि आप लोग अच्छे से पढ़ पाएँ। क्वेश्चन हमारे सामने लिखा है, किसी विक्रेता के पास 3000 किलोग्राम चावल है। बड़े बेटा बहुत अच्छा सवाल है, एसएससी का कई बार एग्जाम में मिला है। एक भाग को वह 10 परसेंट के लाभ पर तथा दूसरे भाग को वह 16 परसेंट की हानि पर बेचता है ताकि उसे कुल पर 14.2 प्रतिशत का लाभ हो सके। तो उसने कितने किलोग्राम चावल 10 प्रतिशत लाभ पर बेचे? एकदम अच्छा सवाल है, आप लोग करके बताइए कितना आंसर, आप लोग बता सकते हैं क्या मुझे आंसर? कमेंट करके बताओ फटाफट फटाफट कितना आंसर आया। चलो हम बता देते हैं। देखो बेटा एक बात हमेशा याद रखो, एक हमारे maths में होता है एलिगेशन मेथड, और एलिगेशन जहां लगता है ना बेटा उससे आसान कोई सवाल ही नहीं होता। एलिगेशन लगता कहाँ है ये भी हमें पता होना चाहिए। तो बेटा एलिगेशन लगाने के लिए हमें ये बात बिल्कुल समझ में आनी चाहिए कि एलिगेशन तब लगता है जब हमें कोई भी दो कंडीशन दी हुई हो और उनके ओवरऑल कंडीशन होने या ना होने की बात करें, होगी तो रख लेंगे, नहीं होगी तो निकाल लेंगे, तब हम वहाँ एलिगेशन मेथड लगा सकते हैं। एलिगेशन मेथड जब हम लगाएंगे तो एलिगेशन के लिए आपको बिल्कुल समझ में आना चाहिए कि क्वेश्चन ने कहा पहला भाग, जो पहला भाग था हमने उसको 10 परसेंट की किस पर खरीदा, प्रॉफिट पर, ठीक है। दूसरे वाले भाग की बात में बात की, दूसरे वाले भाग को मैंने 16 परसेंट के प्रॉफिट पर खरीदा, बिल्कुल सही है। और टोटल पर जो मुझे हुआ, टोटल वैल्यू को बेटा बीच में रखते हैं, 14.2 परसेंट के पर भेजा। तो एलिगेशन का मतलब होता है आमने सामने माइनस करना, आमने सामने माइनस करना एलिगेशन मेथड का तरीका होता है। ये आपका बचेगा बेटा 4.2 और ये आपका बचेगा बेटा 16 में से ये घटाएंगे तो ये बचेगा आपका 1.
एट। चलो ठीक है, सिक्स से काटेंगे, सिक्स ये पॉइंट से, ये रेशियो में आता है ऑलवेज, ये बात भी याद रखनी है। तो पॉइंट से पॉइंट कट जाएगा इनका, ये एटीन और ये फोर्टी टू, सिक्स से कट जाएंगे, सिक्स थ्री जा एंड सिक्स सेवन जा। ठीक है, तो हमारा नया रेशियो बनके तैयार हो गया थ्री रेशियो सेवन। ठीक है, अब हमें क्या बताना था, क्वेश्चन में लिखा है तो उसने दस किलोग्राम, सॉरी हाँ, तो उसने कितने किलोग्राम चावल दस परसेंट के लाभ पर बेचे। तो बेटा परसेंट, दस परसेंट वाली साइड ये है और सोलह परसेंट वाली साइड ये है, तो दस परसेंट वाला हमें बताना है। दस परसेंट वाले तीन है, कितने में से, सात और तीन दस में से, और वैल्यू कितने किलोग्राम चावल की है, तीन हज़ार किलोग्राम चावल की है। तो बता दो इसमें से कितना होगा। ये टेन से काटेंगे, टेन थ्री ज़ा थर्टी, तीन सौ बार, और थ्री थ्री ज़ा नाइन हंड्रेड। हमारे सवाल का आंसर आ गया नाइन हंड्रेड के जी, और ये आपको बिल्कुल साफ दिख रहा है, ऑप्शन नंबर सी हमारे सवाल का आंसर आएगा बेटा। और मैं उम्मीद करता हूँ कि जितने भी क्वेश्चन मैंने आज आपको क्लास में कराए वो प्रॉपर आपकी समझ में भी आए होंगे। जिस क्वेश्चन में बेटा आपको डाउट लगता है उस क्वेश्चन को आप कमेंट करके बता सकते हैं, मैं उस क्वेश्चन को आपको बिल्कुल दोबारा से अच्छे से क्लियर कर दूंगा। और अब आते हैं हम मेन बात पे। एक और चीज़, ये हमारे चैनल का नाम आपको बोर्ड पे दिख रहा है, अंकित शर्मा सर के निर्देशन में क्लास चल रही है, KD study by Ankit Raja. ठीक है, मेरा नाम Raja Chaudhary है और मैं आपको ये maths का टॉपिक अर्थमेटिक वाला मैं आपको प्रॉपर तरीके से पढ़ा रहा। एक क्लास मेरी आई भी है और आज की दूसरी क्लास है, और हम कोशिश करेंगे कि आपको एक क्लास डेली आपको ऐसे मिलती रहे। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को शेयर करें, सब्सक्राइब करें, लाइक करें। सब लोग यही कहते हैं, मैं बेटा कहूँगा बेटा इसको फैला दो, तूफान मचा दो। जब तक हम तूफान नहीं मचाएंगे तब तक हमें पता कैसे चलेगा कि हम देते क्या हैं, हम करते क्या हैं, हम क्या हैं। तो हमें अपने आप को बताना है, हमें अपने आप को दिखाना है। तो ऐसे ही सवाल मैं आपको देता रहूँगा, अच्छे अच्छे सवाल। चलिए फिर अगली क्लास में मिलते हैं बेटा। Good night.